गुड इबनिंग प्यारे प्यारे साथियों आप सबको पता है कि पीवियर स्टडी लहावा चैनल पर सामके छे बजे से आपका क्लाफ नाइन्थ का एक बार फिर से बैद सुरू हो चुका है तो बच्चों अगर आप भी कछा नौ में पढ़ते हैं तो आपके लिए बहुत आसान है यह ठीक है यह सोचनक पहले चैपटर से कहीं नहीं पढ़ा रहें पहला चैप्टर अब ही मैं पढ़ाया हूं चैनल पर पढ़ा है आप देख सकते हो यह 12-13-14 चैपटर पढ़ा के फिर हम पहले पर चलेंगे बहुत आसान है उस चैपटर से कोई मतलब नहीं है ठी से कल जो बच्चे जुड़े थे पहले उनका नाम बोलेंगे आज वाले बच्चों का नाम कल बोलेंगे ठीक है जो आप कोई डाउट पुछोगे कुछ भी कमेंट करोगे तो आपका सारा रिपलाई लिख की मिलेगा मैसेज में ठीक है क्योंकि देखो आगर हम कमेंट पढ़त जीआंकी कमेंट आ रहा है मोहित खान जी आपका भी कमेंट आ रहा सुझीत वीक्र का कमेंट आ रहा है शूए servona आजयति यूपेंद्र रानी इसिंग विकासais 과ह ऑक्षिया कुरिश्यादों है को इसे बक्छे जुडएं चलिए आगे बात करते हैं अगर हमारे रेगुलर जुड़ेंगे तो हम आपका कमेंट जरूर पढ़ेंगे कुश्चन है बेटा पहला देखो उसके पहले एक चीज समझे लो यह हीरोन का सूत्र क्या है आपने इसके पहले पढ़ा होगा तिरभूच का छेतरफल हो गयरा निकालना पढ़ा है न कच्छानव में आप पहुंचे यह लगा देते हैं लेकिन साथी मेरे कुछ आयसे भी तिरुपूज हैं जैसे आपका विधार मुले काम नहीं करते हैं या फिर कुछय औबढ़ टाइप के मिल जाते हैं को देखे इसमें एक पहुंदा लगाना पड़ा जैसे आप देखो बाइक यह साइकल पंचर हो जाती तो उसमें पहले टायर कार्ट की चिपकाते थे वैसे इसमें चीज़ लगता है वह क्या है यस यस मतलब यहां होता है आपका सेमी परिमीटर अर्द परिमाब ठीक है तो पहल तो यह पहली भूजा का मान रहेगा ए में दूसरी भूजा सी में तीसरी भूजा का अभी मान रखेंगे तो सब तुम्हें समझ में आ जाएगा ठीक है तो बिटा इसमें जो यस है इसे अलग से निकालते है एस इक्वल इसका फर्मूला होता है ए प्लस बी प्लस यह आपकी तीनों भूजाओं के मान ABC के रखते जाते हैं आंसार आता जाता है जैसे यह कुश्चन आपको दिख रहा है इसको करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा पढ़िए एक यातायात संकेत बोर्ड पर आगे स्कूल लिखा है यातायात संकेत बोर्ड आप जानते हो ना कच्छा नौ में पहुंचे हो यह बताओ कमेंट करके आप लोग अगर किसी बड़े हाइबे पर गए हो तो उपर साइट बिटा एक बोर्ड लगा रहता लिखा रहता नीला नीला कलर बड़ ब्लू कलर बैग ग्राउंड रहता लिखा रहता है लोग निर्माड विभाग आज कल तो मोदी योगी जी की फोटो भी लग जाती बगल में चोटी चोटी यहां से आजमगण फलाना इतना दूर है कानपूर इतना दूर है देख्योग नहीं तो ऐसे क्या कह रहा है एक यातायाद संकेद बोर्ड पर आगे स्कूल लिखा है यानि वह संकेद बोर्ड कि के फलाना गाहो है यह स्कूल है देख्यो न तो वैसे क्या है लिखा है कि आगे स्कूल है और यह भूजा एव आले एक संबाह के आकारका है यानि जो संकेद लगा है वो कैसे है संबाह के आकारका है किasters हूद देखो हमारी कोसिस नोथीता आपको अच्छे की यह बात कर रहा है कि उसमें क्या है इसकूल लिखा variation दिखा sulfur बेजन दिखा सलग परियोग करते हुए इस बोड और ग्याद कीजिए यह संकेद बोड का परिमाप 180 सेंटिमेटर है तो इसका शेटरफल क्या हो यानि इसका जो परिमाप है कितना इसका जो perimeter है वह 120 cm दिया है तो इसका च्छेत्रफल पूछ रहा है ठीक है यह जो चित्र तुम्हें दिख रहा है इसका परिमाब दिया है इसका आपको च्छेत्रफल निकालना है बैस सिंपल सी बात है अगर हमें perimeter दिया है और यह संबह उतिर भूज है तो हम इसका पहले के HERE का सिरफ हमें परिमाद दिया है थीख हैं तो हमने माण लिया कि नहीं पता तो हमने मान लिया座 सेंटिमीटर है अगर इनकी साइड ए सेंटिमीटर है अगर लिख सकते हो लिखो इंदी में जब भुजा ए तब यहां लिखो जब भुजा ए सेंटिमीटर तब परिमाप क्या होगा आपको पता है ना तीनों भुजाओं के जोड को परिमाप कहते हैं तो तीनों भुजाओं क को जोड़ लेंगे तो परिमाप इसका आ जाएगा जब इनकी भुझाएं ऑब और चुकि हमें सूत्र में अर्ध परिमाब चाहिए तो हम क्या करेंगे सेमी पेरिमीटर यूज करते हैं तो हम क्या करेंगे लिखेंगे अर्ध परिमाब लिख लो अर्ध परिमाब सेमी पेरिमीटर इक्वल थिरी यह पांट टू यह आपका क्या हो गया अर्द परिमाप हो गया अब ऐसे इस्थिति में जब हमें कोई भुजा उजा नहीं पता है सिर्फ हमें परिमाप बोल रहा था 180 cm है ना तो छेतरफल क्या होगा लिखो आता हां तिरभूज का छेतरफल आता हां तिरभूज का छेतरफल देखो बेटा इसका सूत्र याद करना बहुत ही आफान है बिना देखे हम ऐसे लिख रहे हैं अंडर रूट बनाना है यह लिखना पिसमाल इस के बाद परिमाप यानि से िसमा इस से लिखते हैं कि इस्वालों पर यहां पर कोई भी यहां लेंगे हर जगा एक रख देंगे ठीक है तो यह आपका क्या बन जाहें ध्यान देना हैं, आपर गौर फरमाना, यस कमान आप रखोगे, रूट, भाई, 3 A upon 2, यस कमान 3 A upon 2, ब्रेकट में यस कमान 3 A upon 2 माइनश A, ये भी हो जायागा, 3 A upon 2 माइनश A, हर जगह आप A रख दोगे, ठीक है, तो हम ए रखेंगे जिससे कि हमारा सूत्र आगे काम करें ठीक है ठीक है ना बाबू समझ रहे हो चलो आगे हल करो इनको इसके नीचे अगर हम वन छुपा दें क्रास मल्टीपल करेंगे तो यह आपका हो जाएगा समझ रहों कि नहीं 1 का म्ल्टीपल 3 A में करोगे ज Nada तो 3 A हूगा और 2 का म्ल्टीपल A में करोगे तो 2 A होगा तो आपका ये 3 A बटा 2 पहले तो इसको लिख लो फिर breakatte में क्या बनेगा 3 A माइनस 2 A अपान 2 का 1 इक में गुड़ा करोगे 2 यह है एपल वाला ए इस माल में रखना ठीक है वैसे इसमें भी करोगे तिर्चा गुड़ा करोगे बिटा तो क्या हो जाएगा वन का मल्टीपल थ्रिये में अरे भाई जैसे यह चार बटा पांच माइनस आपका साथ बटा तीन भिन हल करते थिक नहीं इसको कर लेते हो नहीं एकम मल्टीपल ऊंक मल्टीपल ठीय में होगा तो यह थिरिये माइनस टुका एमें होगा तो टूए अपांट तू वैसे इसमें भी हो जाएक आपका तो यह त्यरी माइनस ठीप कंप्लीट हो गया आगे इधर साइड बढ़ाकर लिख लो उधर जगा कम पड़ रही है तो आपका 3 A upon 2 देखो बेटा 3 A से 2 A घटेगा तो क्या बचेगा? 1 A बचेगा न? A upon 2 क्या बचेगा? A upon 2 वैसे इसमें भी A upon 2 सब में A A upon 2 बचेगा अब यहां से एक बात समझो आप इन सब का वर्गमूल निकालना है क्या निकालना भईया? वर्गमूल निकालना जरा यहां पर सावधान हो जाओ थोड़ा सा सावधान होने का मतलब यह है कि देखो इसमें वर्गमूल आराम से निकल रहा है दो-दो के दो जोड़े बन रहे हैं बन रहे हैं और ए के भी दो जोड़े बन रहे हैं यानि हम दो बार A बाहर निकाल सकते हैं, और दो बार नीचे दो भी बाहर निकाल सकते हैं, क्योंकि देखो दो दो जोड़े बन रहे हैं, लेकिन बैचारा 3 फफरा दुर भाग से, तो यह 3 बाहर नहीं निकल पाएगा, ओय रुख जा अंदर आजा, तीन बाहर नहीं निकल पाएगा तो बाबू भाईया आपका ये हो जाएगा एका ए में मल्टीपल करेंगे तो एकाई स्क्वाइर हो जाएगा यानि अंडरूट तीन ऐसे ही रहेगा एकाई स्क्वाइर और नीचे फोर ठीक है लेकिन ये ऐसे नहीं लिखते है ऐसे लिखना थोड़ा गंदा लगता है ऐसे लिखते नहीं है अंडरूट को बाद में लगाते हैं सापोर्टर की तरह तो इससे एकाई स्क्वाइर अफान फोर और अंडरूट तीन ऐसे लिखते हैं ये आपका हो गया हम मेन पॉइंट निकाल लेंगे यह हमारा सूत्र आ गया हिरोन सूत्र के माध्यम से उस तरह के कोईश्चन का इतना लिख लो पहले तो मैं बता हूं आगे जल्दी करो मिश्टर पंकज कुमार काहे को परसान हो कमेंट के पीछे न पढ़ो सिर्फ पढ़ाई करो रवी संकर ठीक है कमेंट दिख रहा है किरन सबका कमेंट आ रहा है जो रोज जुड़ेगा मैं उसका नाम बोलूँगा रोज आओ सामको 6 बजे और पीवियार स्टडी 3.0 चैनल पर एक बार कोश्चन फिर से देख लो फिर आगे बढ़ते हैं इसको इतना लिख लिए हो अच्छा है कोश्चन एक नजर देख लो फिर आगे बढ़ें देखो बाबु कहरा था कि नीचे लाइन देखो कहरा यदि संकेत बोर्ड का परिमाप 180 सेंटीमीटर है यानि इस तिर्भुज का परिमाप इक्वल कितना है 180 सेंटीमीटर दिया आपको और हमारा जो फर्मूला आया तिर्भुज का परिमाप को तीने आया है आया ना बाबू आया ना यहां से हम क्या करेंगे एक अमान निकाल लेंगे तो एक अमान आएगा 180 अपान 3 यानि आपका 6060 एक सेंटीमीटर आयेगा जब एक अमान 60 सेंटीमीटर आ जायेगा तो अभी आपका फर्मूला आया था अंडरूर तीन स्कौर पान 4 ना अब लिखो आता हां आता हां तिर्भुज का परिद्रफल तिर्भुज नहीं वह क्या कह रहा था इसमें एक मिनट कोईशन में क्या था परिद्रफुज नहीं था कुछ और कह रहा था संकेत बोड ना लिखो हां संकेत बोड का छेत्रफल अता संकेत बोड का छेत्रफल लिखो फटाफट यह भाई लाइट को भी जाना था इक्वल एकाई स्कॉयर अपान फोर अंडर रूट तीन है ना बैटा बाबु यहीं ना साथ मान रख दो एकी जगा पे यह साथ काई स्कॉयर अपान फोर अरूट तीन इसका स्कॉयर कर लोगे तो छाचग छती डबल जीरू अपान फोर इंटू अंडर रूट तीन चार से काट दोगे चानवाई च्छतीस बराबर नौसो अंडर रूट तीन चूकि यह क्या है यह है छेत्रफल इसलिए आएगा इकाई का स्कॉयर देखो सेंटीमेटर में दि अब ही आपको बहुत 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 कोल्टी नहीं दिख रहा होगा अब यह प्रोसेसिंग हो रहा है ठीक है आप इसे फुल एजडी में देख सकते हो पीवियार स्टडी इलहाबाद चैनल पर साम को शे बज़े से और पीवियार स्टडी 3.0 चैनल पर बेटा इसको यूट इसलान पत्ति बनी वूए है फिसलन पत्ति मतलब सब्सक्ताइड ऑब आकसी पार्क में पैसल कर डिजरश्क थे υचंट पक्ष्टInU इसे को क्या बोलते हैं फिसलन पट्टि तो उपर से बच्चे बैटे हैं नीचे को सरख्याते हैं समझ गये फिसलन पट्टि बनी है और उस फिसलन पट्टि के में कहें रहा है जो यह राइंगे और साफ रखिए यह लिखा है यानि एक दिवाल को पेंट करके पार्क को हरा भरा और साफ लिखिए रखिए ऐसा लिखा गया है यदि इस दिवार की बीमाएं 15 मेटर 11 मेटर और 6 मेटर हैं तो रंग से पेंट हुए भाग का छेत्रफल ज्याद कीजिए समझ रहे हो ना यह फिसलन पट्टी वो है जहां 11 मेटर लिखा है ऐसे लोग फिसलते हैं लेकिन जो दिवाल है बगल की भाई फिसलन पट्टी हवा में तो बनी नहीं है कुछ बना होगा आगल बगल दीवाल ऌगेरा न उसी की सारे बनी हैं तो वो आपको दिखाया गया चित्र में कोच्चन प देख लो तर इसको हम लोग क्या करेंगे बाबू हम लोग क्या करेंग क्या तिर्बुज बना देंगे जैसे आपको बनाया है देखो इसको फट से तिर्बुज बनाओ कि कि चित्र को सोच समझ के बनाना पड़ता देखो बन गया यह क्या है यह फिसलन पट्टी है ऐसे लोग सरक रहें और यह उसकी नीचे 15 15 मिटर लंबाई है इधर 11 इधर 6 मिठर है तो इस पूरे का हमें एरिया निकालना जितना यह यह रंगा गया पूरा-पूरा ठीक है तिर्बुज का एक प्रकार से तो सबसे पहले हम अर्धर परिमाव निकालेंगे यहां पर लिखेंगे दिवार का अर्धर परिमाव लिख ल सब को जोड़ों के 32 बटा 2 बराबर 16 मिटर आएगा कितना आएगा 16 मिटर इसमें किसी को कोई डाउट नहीं अब लिखो आता है दिवार का छेत्रफल कि दिवार का छेत्रफल क्या होगा लगा दो आपका जो भी फर्मूला है यस माइनस A, यस मा 어렵न सी स्य यस का माइन सोला आया है तो सोला मा इनस एक अमान कितना है इसको मानलो ग्यारा था क कमान कितना था है चुछा घुत इसको मानलो तिन भुज़ा है कोई भी मानलो आप और तीसरी बूजा पंद्रह इनका क्या करना है बाबू भीया हल कर लो 16 16 मैंसे 11 जाएगा 5 इसमें से 6 जाएगा this 10 ये 1 इनका वर्गमूल निकालना है देखो इसका वर्गमूल तो अराम से निकल जाएगा इसका हमें क्या करना पड़ेगा करना पड़ेगा पहले समझ लो जोला को हम čar गुड़े cesakते हैं यह ऐसे रहेगा 10 एक को ऐसे रैने देंगे कि आपका यह राप पांच भाह निकल जाएगा चर पंचे पीस अफ लीकष सकते हो चार गुड़े पांच यह अंडर रूट दो अंदर में रहेगा क्योंकि इसका कोई जोड़ा नहीं बन रहा है ना फाइनल में 20 अंडर रूट दो यह क्या आगया आपका इसका चेतरफल आ गया यहां पर मीटर इसक्वायर लगाना नहीं भूलना यह वो गया अंसर ठीक है किसी को कोई डाउट है तो कमेंट करिए कुशन पर चलते हैं कहरा है एक तिर्भूज की भूजाओं का अनुपाद 12, 17 और 25 है यह उसका परिमाप 540 सेंटिमीटर है तो इस तिर्भूज का छेतरफल क्या होगा यानि साइड का रेशियो दिया है ट्राइंगल के और पे हाँ जो बच्चे कमेंट करने में सबका कमेंट देख रहा हूं थोड़ा सा रुख जाओ मैं बोलूंगा नाम आप लोगों का परिसान ना रहो सबका देख रहा हूं ठीक है रुके रहो चलो देखो लिखिए माना तिर्भूज की भूजाओं का अनुपाद कितना दिया है मान बाबु यह बारा- c17 ऑर पचीज यह आपको दिया है एकर यह अनुपाद दिया है तो इसी आधार पे माशा लेते हैं माना- पी निकालोगे यानी पेरिमीटर निकालोगे न भही इसमें कहरा परिमाप दिया है ने भिए परिमाप निकलता है तो हमने क्या किया परिमाप लिख लो पी यहानी परिमाप बड़ाबर इतंव यहां परिमाप दिया है 540 तो पी की जग हम 540 लग देंगे इनको जोड़ लेंगे आप इनको जोड़ो 20 चालिस पाँच पैतालिस नों 52 पावन चवण हो जाएगा ना पाइज वो जाएगा देख लो पांच यहां पर आप इसे आयसा लिख सकते हो यू कैन राइट इस यह 10 आप कह सकते हो कि यक्स बराबर कितना आएगा 10 सेंटिमीटर अगर यक्स का मान 10 आ गया तो अब आप इन भूजाओं का real में मान निकाल सकते हो न अगर आपको real में भूजाए मिल जाएंगी जो यक्स एक्स के रूप में मानी गई है तो हम इनका छेतरफल आसानी से निकाल सकते हैं लिख लीजिए देख लीजिए दिख रहा ना भईया? दिख रहा ना बाबू? चलो, अब लिखो साइड निकालते हैं लिखो आता थिर्बुज की पहली भुजा 12X बराबर आता पहली भुजा 12X बराबर बारा गुड़े 10 बराबर 120 सेंटीमीटर ठीक है दूसरी भुजा आता है दूसरी भुजा 17 यक्स बराबर 17 गुड़े 10 बराबर 170 सेंटीमीटर ठीक है क्लियर तीसरी भुजा 25 यक्स बराबर 25 गुड़े 10 बराबर 250 सेंटीमीटर ठीक है यह हो गई बाबू आपकी कौन दोनों भूजाएं ठीक है पहली भूजा दूसरी तीफरी तीनों भूजाएं आ गई आपको रियल रियल में मिल गई जो थी वहाँ पर आप लिख सकते हो ठीक है ओके समझ गया यह फिगर बनाने की कोई जरूरत नहीं थी आप चित्र को चाहे बनाईएंगा चाहें कोई मतलब नहीं इसका इसमें कोई काम नहीं इसका यह जो गया अब लिखो नीचे को इने एक को हता यह इंटू माइन संब्स्क्राइब लेकिन यहां पर सवाल है कि यहजैंड बेलु कासी का हुग है 우와 क्का सबाइल अभी नहीं आया तो इधर साइड में निकाल लीजिए आध परिमाप यह बराबर यानि सेमी पिरिमीटर बराबर लिख लो सब्सक्राइब लिख लेना यह सब्सक्राइब कर देना है जोड़ लीजिए इन सब्सक्राइब तो 540 बटा दो बराबर 270 यह क्या आगया यह सब्सक्राइब निकाल लो थिक अब यह सब्सक्राइब और यह सीधा दिया है 120 170 और 50 इनको रख करके आप शेत्रफल निकाल लेंगे थिक है हाँ बच्चे कमेंट करने में सबका कमेंट देख रहा हूं देखो बेटा परिसान बिल्कुल न रहो चलो मान रख के निकालो देखे कुछ बच्चे बहुत परिसान है में उनका नाम लेता हूं जैसे कभीर स्टडी कलब यह जुड़े हुए हैं संदीप स्रिवास्तो जुड़े हुए हैं विकास कुस्वाहा जी जुड़े हुए हैं पुनीद जी जुड़े हुए हैं पारुल सिंग जुड़ी हुई तो हम आपका नाम जरूर लेंगे ठीक है तो आप class में आओ जरूर अगर पहले दिन आयो तो नहीं बोलते हैं इसलिए रोज आओ ठीक है चलो यस कमान रख दो 270 इधर साइड में अब हम value रखेंगे बाबू यस कमान 270 तो 270-a कमान 120 आया था अभी आपने देखा ये a कमान था यस कमान फिर से 270, बी कमान 170 आया था, यस कमान फिर से 270, पी कमान आपका 2500 आया था, 250 आया था, इधर साइट बढ़ते हैं, बराबर लगाते जाओ, जगा जेतनी भी है, उतने में करते जाओ, यह हो जाएगा आपका अंडर रूट ऐसे लग जाएगा, यह 270, इस में से घटेगा, आप घटा के देखो, जीरो में से जीरो आएगा, यह 5 आएगा, एक आएगा, 150 आएगा, इसको चाहे तो गुडा कर लो, डारेक्ट अब कुछ निकरना है, इसको घटा होगे, भाई, 70 घट गया, 200 बचा, यह 100 बचा, इसको घटा होगे, तो 20 बचा इतना तो तुम सबको आता है, इसमें तो कोई दिक्कत किसी को है नहीं, वर्गमुल तो निकाली लोगे, देखो, इनको तोड़ लेंगे, छोटा-छोटा पार्ट में, अगर इसे हम तोड़ें, 30-30 के पार्ट में, तो कितना आएगा, तोड़ के देखो, इसको हम लिख सकत है, 270 को, देखो, 9 गुड़ा तीफ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, 150 को तुम का लिख सकते हो, 150 को 5 गुड़ा तीफ लिख सकते हो, ठीक है, गुड़ा, इसको हम लिख सकते हैं, 5 गुड़ा 20, और ये 20 पहले से हैं, देखो, इसमें कुछ जोड़ा बन गया, वर्गमुल नि कि और नंव का तो कोई जोडा बनने रहा है थीख है पास प्रफा देखो जोडा बון जा रहा है कि एक पास बाहरा जा आएगा श्कुज्शन हटा दो स्क्रेश्चस से जट से एंसर आपका भीस-भीस का एक जोडा बन रवा खालत ब्याएगा था जोडा बंगा जानते ओंग नाइएप भील झाना जाने रहां गबिल मुलतीना आयें और बस फो गया घुर लो परद्ख faction कर लो यह तिन नब्बेट आया ये पांग दिन दस थो काण दूर्ब्ब्द में सॉखकर लो अलो बच्चों क्लाफ नाइन्थ की मैथ सुरू हो चुकी है एकसरसाइज आपका 12.1 चल रहा है देखो बच्चों आज आपका यह 12.1 खतम हो जाएगा और 12.2 आज ही सुरू हो जाएगा ठीक है तो यह लाश्ट कोईश्चन है ध्यान से देखिएगा 12.2 भी पढ़ना जाना नहीं कहीं ठीक है कि एक समदुबाहू सिर्भुज का परिमाप 30 cm है समदुबाहू ट्रेंगल का मतलब दो साइड इसकी इक्वल है ठीक है और उनकी जो बराबर भुजाएं हैं वह 12.2 cm दी गई है उनका पेरिमेटर दिया है यानि परिमाप दिया है कितना 30 cm दिया है तो इ किसी भी ट्रेंगल का एरिया फाइंड करने के लिए हमें पहले उसकी तीनों साइड मालूम होने चाहिए अगर वह समकोंड सिर्भुज नहीं है जिसे बोलते हैं राइट एंगल ट्रेंगल नहीं है तो हमें तीनों साइड मालूम होने चाहिए तो तीनों साइड मालूम करन क्या दिया है अब परिमाप इक्वल तीस सेंटीमीटर और तिर्भुज का परिमाप तीनों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं यह आपको पता है तो तीनों भुजाओं को हम जोड़ेंगे यानि A C धन B C धन A B हम सब को जोड़ेंगे तो 30 आना चाहिए A C कमान 12 दिया है B C कमान नहीं दिया है A B का भी 12 दिया है तो यह यहां से हम B C find कर लेंगे दोनों जूड़ जाएगा बिटा यह इधर जाएगा घड़ जाएगा 24 24 है तो 26 आएगा यह कितना आगया 6 cm ठीक है अब तीनों बुझाएगा आगई अब हम इसमें हीरोन फार्मूला अपलाई कर सकते हैं ठीक है नीचे लिखो है आपर हीरोन सूत्र से हीरोन सूत्र से लिखो तिरभूज का स्थेत्रफल इक्वल अंडर रूट यस इन्टू यस माइनस ए यस माइनस भी यस माइनस सी ठीक है चलो बेटर रख दो यस कमान अभी तो हमने निकाला ही नए यस मतलब सेमी पेरिमीटर अर्द परिमाप तो पहले हम यस कमान भी यहां से फाइंड कर लेते हैं चलो साइड में कहीं कर लो यस कमान क्या होता है ए प्लस बी प्लस सी अपान टू ए मतलब पर्थम भुजा बी मतलब दूतिये सी मतलब तितिये तो बारा बारा चौबीस छे तीस मतलब यह जो यस की बैलू है फिप्टीन सेंटिमीटर आ गई तो यह हो जायागा फिप्टीन अब यहां पर आपको गौर करना है फिप्टीन यह और माइनस फाइस्ट अगर भुजा को हम ए भी माने तो यह 12 है फिर यस का बैलू 15 दूसरी भी 12 है और तीफरी कितना है 6 है रख दिया कुश्चन इस क्रेन से गायब कर दीजिए जिससे आपको दिखाई पड़े हां लो चलो अब क्या होगा बच्चों बहुत ही आसान है यह बिटा समझो यह 15 इसमें से घटाओगे 3 आएगा इसमें से यह भी घटाओगे तो 3 आएगा यह घटाओगे तो 9 आएगा देखो इनके हम फैक्टर कर सकते हैं इधर साइड में हल कर लें चलो जगा है आजाओ इधर साइड में ले करके इनको चुपे से कि दिको इनको तीन और पांच के रूप मेंटूर सकते हैं न भीया Source इसका जोड़ा अगर मुद्धल में तोड़ने वाला कि इसका एक तीन बाहर निकल जाएगा तीन त्र tissu कंगों और यह 15 अंदर महीं रा जाएगा तोड़ते हैं तभी कोई मतलब नहीं होने वाला है इसमें से एक तीन बाहर निकल जाएगा नौक और गमूल होका तो तीन आएगा तुम्हें पता ही है यानि बराबर तीन गुड़ा तीन लिख सकते हैं अंडरूट में 15 फाइनल में नाइन इंटू अंडरूट 15 यह सेंटिम होता है अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए अगला कोईस्टन बस थोड़ी ही देर में आपको मिलेगा यूटूब पर सब्सक्राइब करें क्योंकि फेस्बुक पर आपकी क्लासे आती है तो पार 11 बजे से आप फेस्बुक पर पेज मिल जाएगा लाइ आती है तो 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 आती ह